Everyone, welcome to our YouTube channel Q study. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग भी अच्छे होंगे। सो, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे Territorial Army के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। तो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को, उसके बाद हम कवर करेंगे एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, उसके बाद हम कवर करेंगे Selection Process को, उसके बाद हम जानेंगे पे स्केल के बारे में और यहाँ पे प्रमोशंस के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आप इंडियन आर्मी को एज एन ऑफिसर ज्वाइन करना चाहते हो पार्ट टाइम या फुल टाइम, तो ये आपके लिए काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो आप टीए को ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको इंडियन आर्मी अपॉर्चुनिटी देती है कि आप जो है इंडियन आर्मी को एज अ पार्ट टाइम और फुल टाइम भी ज्वाइन कर सकते हो। और टीए की भर्ती के लिए ओनली ग्रेजुएट पर्सन अप्लाई कर सकता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। तो देखिए, सबसे पहले बात आती है नेशनैलिटी की। ओनली इंडिया का सिटीजन ही इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकता है। मेल और फीमेल बोथ कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इन पोस्टों के लिए। और उसके बाद अगर हम बात करें एज लिमिट्स के बारे में, तो मिनिमम एज फॉर अप्लाइंग होती है वह है 18 साल और मैक्सिमम एज फॉर अप्लाइंग है वो है 42 ईयर्स। और इसके बाद अगर हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो कैंडिडेट जो है ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से या इंस्टीट्यूट से। तो इसके बाद अगर हम बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में, तो कैंडिडेट जो है फिजिकली और मेडिकली फिट होना चाहिए। तो इस तरीके से पूरा एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया रहता है। तो इसके बाद हम बात करते हैं एग्जाम के पैटर्न के बारे में। तो यहाँ पे देखिए आपके दो पेपर होने वाले हैं, इसको बोला जाता है प्री एग्जाम भी इसको बोला जाता है। तो देखिए इसमें आपके दो पेपर होंगे, पेपर वन और पेपर टू। जो पेपर वन आपका होने वाला है इसमें आपको रहेगी रीजनिंग और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स। पेपर वन का टाइम ड्यूरेशन होगा टू आवर का, और यहाँ पे रीजनिंग के पचास क्वेश्चन आएंगे, आपको पचास मार्क्स के रहेंगे। और ऐसे आपके एलिमेंट्री मैथ के भी पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के रहने वाले हैं। इसी तरीके से अगर हम बात करें पेपर टू के बारे में, तो पेपर टू आपका टू आवर का रहने वाला है और यहाँ पे आपको सब्जेक्ट आएंगे जनरल नॉलेज और इंग्लिश। और यहाँ पे अगर हम बात करें क्वेश्चन की, तो 50 क्वेश्चन होंगे जो कि 50 मार्क्स के रहने वाले हैं जनरल नॉलेज के। और इंग्लिश के भी यहाँ पे 50 क्वेश्चन होंगे जो कि 50 मार्क्स के रहेंगे। तो इस तरीके से आपको ईच सब्जेक्ट में 40% स्कोर तो करना ही पड़ेगा और आपको ओवरऑल जो है 50% स्कोर करना ही पड़ेगा, तब आप जो है इस एग्जाम को क्वालिफाई कर पाओगे। इसके बाद अगर हम बात करें टाइम ड्यूरेशन के बारे में, तो देखिए ईच पेपर को आपको टू आवर का टाइम मिलने वाला है। और यहाँ पे बात करें एग्जाम के टाइप की, तो यहाँ पे आपका एग्जाम ऑफलाइन होने वाला है और यहाँ पे आपको ओ एम आर सीट के ऊपर आपका एग्जाम रहेगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें क्वालिफाइंग मार्क्स की, तो यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं 40%, जो कि आपको ईच पार्ट में लेने पड़ेंगे। जैसे पेपर वन था उसमें आपका जो पार्ट वन था वो था रीजनिंग और पार्ट टू था मैथ। तो रीजनिंग में भी आपको 40% स्कोर करना ही पड़ेगा और मैथ में भी आपको 40% स्कोर करना ही पड़ेगा। और ओवरऑल अगर हम बात करें पेपर वन और पेपर टू के बारे में, तो आपको 50% स्कोर करना ही पड़ेगा। और इसके बाद अगर हम बात करें नेगेटिव मार्किंग के बारे में, तो यहाँ पे आपको नेगेटिव मार्किंग भी है।
इसमें अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हो तो आपको नेगेटिव मार्किंग मिलेगी, तो इसलिए इस चीज का भी आप ध्यान रखें कि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है। तो अब हम डिटेल में जानते हैं Selection Process को। तो देखिए यहाँ पे आपकी Selection Process 3 स्टेप में रहने वाली है। फर्स्ट स्टेप में आपका होगा रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम जो कैंडिडेट क्लियर करेंगे उसके बाद उनका होगा इंटरव्यू। इंटरव्यू फिर जो कैंडिडेट क्लियर करेंगे उसके बाद उनकी होगी थर्ड स्टेप में एसएसबी, जो कि 5 दिन आपकी चलने वाली है। जो 5 दिन की एसएसबी होगी उसके बाद आपकी फाइनल जो डे होगा उस दिन बनेगी आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट। जो भी कैंडिडेट फाइनल मेरिट लिस्ट को क्लियर करेंगे उनकी अपॉइंटमेंट हो जाएगी। तो इस तरीके से आपकी पूरी जो है Selection Process रहने वाली है। जब आपकी एसएसबी क्लियर हो जाएगी और फाइनल मेरिट लिस्ट भी क्लियर हो जाएगी उसके बाद होगी आपकी ट्रेनिंग, और ट्रेनिंग के बाद आपकी फाइनल अपॉइंटमेंट हो जाएगी। तो अब हम जान लेते हैं पे स्केल्स के बारे में। पे स्केल आपका अकॉर्डिंग टू रैंक रहने वाला है। फर्स्ट जो रैंक आता है वो है लेफ्टिनेंट का रैंक। यहाँ पे आपकी पे रहेगी छप्पन हजार से लेके 1,77,000 तक। सेकंड जो रैंक आता है वो है कैप्टन का रैंक। यहाँ पे आपकी पे रहेगी 61,000 से लेके 1,93,000 तक। और उसके बाद नेक्स्ट जो रैंक आता है वो है मेजर का रैंक, और यहाँ पे आपकी पे स्केल रहने वाला है 70,000 से लेके 2,07,000 तक। नेक्स्ट जो रैंक आता है वो है लेफ्टिनेंट कर्नल का। यहाँ पे आपकी पे स्केल 1,21,000 से लेके 2,12,000 तक रहने वाली है। नेक्स्ट जो रैंक आता है वो है कर्नल का रैंक। यहाँ पे आपकी पे स्केल रहने वाला है 1,30,000 से लेके 2,15,000 तक। नेक्स्ट जो रैंक आता है वो है ब्रिगेडियर का रैंक। यहाँ पे आपका पे स्केल रहने वाला है 1,40,000 से लेके 2,17,000 तक। तो इस तरीके से आपका पे स्केल रहने वाला है। और प्रमोशन जो होती है वो भी इस तरीके से ही होती है कि सबसे पहले लेफ्टिनेंट आता है, फिर कैप्टन बनते हैं, फिर मेजर बनते हैं, फिर लेफ्टिनेंट कर्नल बनेंगे, फिर उसके बाद कर्नल बनेंगे और उसके बाद ब्रिगेडियर बनेंगे। तो इस तरीके से आपकी पूरी प्रमोशन रहती है इंडियन आर्मी में। तो आई होप territorial army के जो पॉइंट्स हमने आज की इस वीडियो में कवर किए, ये पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो चुके होंगे। अगर आपको हर एक चीज अच्छे से क्लियर है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए tata bye bye and take care.